हाई अव्रीवन वेलकम बाग दिस डॉक्टर निकीतर सलानी आपके अपने यूट्व चैनल में मैं बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ जिन महलाओं में कॉंस्टिटिशनल इस्टेज रहती है इस्टेरिलिटी की जिसकी वजह से वो गर धरन करने में असमर्त रहती है क्या ह जब होता है वेजा जो महला में वजय न होती है मियोनी रहती है जो योनी दूर होता है उसमें इस्पेंटर रहता है जो कि मसल से बना रहता है उसका इस पेंटर का means एक subtle like structure होता है आप लेमेल लेंगवेज में मैं समझाना चाहोगी कि एक subtle like structure होता है उसका relaxation हो जाता है जब ejaculation होता है जब वो महला पुरुस के साथ संबंद करती है तो ejaculation होता है, cement discharge होता है तो वो subtle close नहीं हो पाता है जिसके वज़े से semen बहार आ जाता है और महला चाहते हुए भी गर्व धारण नहीं कर पाती है इस स्थिति में महला को एक मैं होमोबैतिक मेडिसिन शेयर कर रही हूँ नेटरम कार्बोनिक इस मेडिसिन की एक combination आता है इस सॉल्ट है इसको आपको चार-चार टैबलेट दिन में चार बार लेना है और जो आपकी स्पेंटर की मसल्स है उसमें टाइटनेस आ जाएगी और स्पेंटर टाइट हो जाएगा जिससे कि आप अगें संबन बनाएंगी तो ये मसल्स कॉंट्रेक्ट हो जाएगी और सीमें बाहर डिश्चार्ज नहीं होगा और आप कंसीव हो जाएगा आपका ओकी आई होप आज की जारकरी मेरी अच्छी लगी होगी मेहनाओ के लिए काफी हैल्फुल रही होगी नेक्स्ट वीडियो लेकर मैं डॉक्टर निकिता सेलानी चल मिलूँगी थैंक्यू सो मस्ट थैंक्स फोर वाचिंग